आज हम बनाने वाले हैं कोकोनट राइस केक, जिसमें हमने ना बटर, ना घी और ना तेल, ना कंडेंस मिल्क, किसी का भी यूज़ हमने नहीं किया। फिर भी जो ये केक है ना, बहुत ही लाजवाब बनता है। एक बार आप लोग बना करके देखिए। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमने लिया है चावल का आटा। अगर आपके पास नहीं है तो मार्केट में ये बिल्कुल आसान तरीके से मिल जाता है सभी दुकान पे। अगर दुकान पे भी नहीं मिल रहा है तो आप इसे घर पे बना सकते हैं। और फिर यहाँ पे देखिए हमने लिया है दही। तो दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं होनी चाहिए। तो एक कप आटा के लिए यहाँ पे हमने आधा कप ही दही लिया है और दही को डाल करके फेंट लेते हैं। फेंटने के बाद अब इसमें हम उसी कप में लेते हैं पानी और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके ना इसको फेंटते जाएंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी गांठें ना पड़ें, बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें। इसी तरह से देखिए थोड़ा-थोड़ा हमने पानी डालना शुरू कर दिया है और इसको फेंटते जाएंगे। तो दही अगर आप चाहें तो ना पहले भी फेंट करके डाल सकते हैं, लेकिन अगर बाद में आप फेंटना चाहते हैं चावल के साथ, चावल के आटे के साथ, तो इसको ज़्यादा देर तक थोड़ा फेंटना पड़ता है, फेंट भी जाता है। और यहाँ पे देखिए थोड़ा जो बैटर है बनने लगा है और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी हम पहले गाढ़ी रखते हैं क्योंकि इसमें अभी हम चीनी डालेंगे ना तो ये पतली हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए हमने आधा कटोरी चीनी भी डाल दी, जितना हमने दही लिया है उसका चीनी भी डाल दिया है, उतना ही हमने चीनी डाल दिया, आधा कप चीनी था। और उसको डालने के बाद इसको फेंट करके इसको फेंटेंगे ना तो यहाँ पे देखिए जो बैटर है चावल का वो पतला होने लगा है। फिर हम लेते हैं कोकोनट। तो आपके पास अगर ताज़ी वाले नारियल नहीं है तो आप इसको ड्राई वाले भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ताज़ी वाले हमने कद्दूकस करके नारियल डाल दिया है। फिर फ्लेवर के लिए हम डाल देते हैं इलायची पाउडर। इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है केक वगैरह में, जिसमें भी आप डालना चाहें। और इसको अगर पाउडर नहीं है तो आप इसको पीस करके इसके ऊपर का छिलका हटा करके इसको डाल सकते हैं। और इसको हम फेंट लेते हैं। तो अब इसको हम रखते हैं पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर। तब तक गैस पे हम चढ़ाते हैं कढ़ाई और उसमें हम डाल देते हैं दो गिलास पानी। यहाँ पे दो गिलास पानी में डाल दिया। फिर जो स्टैंड होता है उसको हम लगा देते हैं और पानी को गर्म होने देते हैं मीडियम फ्लेम पे। फिर यहाँ पे पाँच मिनट बाद जो बैटर है अच्छी तरह से फूल गया थोड़ा थोड़ा, तब इसमें हम इनो डाल देते हैं। यहाँ पे एक चौथाई एक चौथाई चम्मच से थोड़ा कम ही है इनो, एक चुटकी मान के चलिए इनो डाल देते हैं। इससे जो हमारा केक है बहुत ही फ्लफी बनेगा। और इसको फेंट लेते हैं। फिर यहाँ पे लेते हैं हम एक साइज़ की कटोरियाँ। तो यहाँ पे देखिए पहले हम तीन कटोरी लेते हैं, लेकिन हम चार कटोरी की ज़रूरत पड़ेगी, अगर लगेगी तो हम एक कटोरी और ले लेंगे। तो यहाँ पे तीन कटोरी लेते हैं। आप ब्रश या किसी चीज़ से नीचे कटोरी में यहाँ पे हम घी लगा रहे हैं। घी लगाइए, केक बना रहे हैं तो नीचे थोड़ा सा घी लगा दीजिए ताकि नीचे जब हम बैटर बनाएंगे केक का ना तो चिपकेगा नहीं। तो देखिए तीन कटोरी में ना हमने बैटर लगा दिया है। तो चलिए अब इसमें हम डालते हैं बैटर को। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा, पूरा नहीं डालना है, आधा आधा कटोरी में बैटर डालते जाना है तीनों में। तो बैटर को हम गिरा रहे हैं और देखिए इतना ही पतला जो है बैटर होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रहता है जब के जो केक का बैटर होता है राइस केक का। फिर यहाँ पे एक कटोरी कम थी तो एक कटोरी हमने और ले ली है, उसको भी घी से ग्रीस कर लिया है और उसमें भी हम बैटर को डाल देते हैं।
तो यहाँ पे सभी को हमने डाल दिया है। और ऊपर से थोड़ा सा हम डालते हैं इसमें ड्राई फ्रूट, आपको जो पसंद हो। तो यहाँ पे देखिए हमने अखरोट और काजू को बारीक बारीक काट लिया है और ऊपर से थोड़ा सा डाल देते हैं, देखने में अच्छा लगता है, स्वाद भी बढ़ जाता है। तो ऊपर से चारों कटोरी में हम डाल देते हैं। तो यहाँ पे देखिए सभी को हमने बराबर डाल दिया है। फिर देखते हैं पानी। तो पानी यहाँ पे देखिए बहुत अच्छी तरह से बॉयल होने लगा है। तब गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल धीमा कर देते हैं, नहीं तो जो भाप है ना बहुत तेज़ी से आ रहा है, हाथ जल जाएगा। तो धीमा करके एक एक कटोरी को आराम आराम से सेट करते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए चारों कटोरी को हमने सेट कर दिया है और सेट करने के बाद गैस की मीडियम फ्लेम पे ही इसको हम अब ढक करके पकाएंगे कम से कम आठ मिनट तक। तो यहाँ पे इसको हमने ढक दिया है और आठ मिनट बाद चेक कर लेते हैं। तो देखिए जो केक है ना, राइस केक है, ऊपर फूलने लगा है, लेकिन अभी पका हुआ नहीं है। तो हम लेते हैं एक स्टिक, पतली वाली जो छड़ी होती है, कोई भी चीज़ आप ले सकते हैं इसको चेक करने के लिए। तो यहाँ पे उसी को हम लेते हैं और एक एक करके केक में हम डालते जाते हैं। तो चारों में हम डाल रहे हैं तो बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा थोड़ा चिपक रहा है, यानी कि दो मिनट में अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से बन करके तैयार हो जाएगा। फिर इसको हम ढक देते हैं दो मिनट के लिए और दो मिनट ये मज़ेदार सा केक, कोकोनट राइस केक बन करके रेडी हो गया है। तो गैस की फ्लेम को हम बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। गर्मा गर्म तो निकाल नहीं सकते, नहीं तो हाथ ही जल जाएगा। तो यहाँ पे दस मिनट बाद इसको हमने एक एक करके सभी कटोरी को निकाल लिया है। तो देखिए नाश्ता फूल करके ऊपर आ गया है केक जो है। और इसको एक कटोरी हम लेते हैं और चक्कू लेते हैं, किनारे किनारे जो है ना चारों से छुड़ाते हैं और नीचे थोड़ा सा चक्कू लगाते हैं। तो ये बहुत स्पंजी सा कोकोनट राइस केक बन करके निकल गया है। तो इसको हम एक प्लेट में निकालते जाएंगे। इसी तरह से जितना भी हम बनाए ना सभी कटोरी में से पहले हम निकाल लेंगे और एक प्लेट में लगाते जाएंगे। तो ये बहुत ही सुपर सॉफ्ट सा राइस कोकोनट केक आप लोग एक बार बना के देखिए, बच्चों को और बड़ों को बहुत ही पसंद आने वाला है। देखिए एक मैं दिखा रही हूँ कितना स्पंजी बना हुआ केक है ये और स्वाद भी नया है। तो एक बार आप लोग इस केक को ज़रूर ट्राई करें और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर।